चलिए आज बनाते हैं क्रिस्पी और करारे डोसे, वो भी फटाफट बिना समय गंवाए। इसे बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है, बस जो बैटर को बनाने का समय है ना, वही समय आपका लगेगा। और यकीन मानिए, वीडियो देखने के बाद आप इसे बिना बनाए नहीं रह सकते। तो आइए बनाते हैं इसे। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं। तो आइए बनाते हैं ये इंस्टेंट राइस डोसे को। तो इस डोसे की रेसिपी को बनाने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ डेढ़ कप चावल का आटा। ये जो मेजरिंग कप है ये 250 एम एल का है। इसी के साथ वन फोर्थ कप इसमें सूजी डाल दें। सूजी बारीक वाली या मोटी वाली कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें एक गिलास के करीब अभी मैंने पानी डाल दिया है और इसकी क्या है ना, एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का हमने बैटर तैयार करना है। तो पानी इसमें ज़्यादा ही डालें, लेकिन एक बार में बहुत ज़्यादा न डाल दें। तो बस इस तरीके का बैटर हमने तैयार करना है। अब इसमें एक छोटा प्याज एकदम बारीक करके डाल दें। जितना बारीक आप कर सकते हैं उतना बारीक करके डाल दें। इसी के साथ ताज़ा करी पत्ता डाल दिया है मैंने और एक से डेढ़ छोटा चम्मच नमक डाल दें। आधा छोटा चम्मच या एक छोटा चम्मच इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल दें। बस अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लें। अब इसे ढक कर करीब 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे। सूजी है, फूलने में समय लगता है, तो 15 से 20 मिनट के लिए ढक कर छोड़ दें। अब एक पैन गरम करें, तड़का पैन, और उसमें डाल दें एक चम्मच तेल। ये चटनी बना रहे हैं मूंगफली की। दो चम्मच इसमें मूंगफली डाल दिया है मैंने। मूंगफली को क्या है ना, कुछ सेकंड्स के लिए हम या कुछ मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। उसके बाद इसमें एक चम्मच इसमें भुना हुआ चना डाल देंगे बिना छिलके वाला, और एक छोटा चम्मच उड़द का दाल बिना छिलके वाला डाल दें। आधा छोटा चम्मच जीरा डाल दें। अब इन सारी चीज़ों को ना दो मिनट के लिए हम भून लेंगे धीमी आंच पर। अब इसमें मैं डाल रही हूँ पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और दो से तीन हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। बस कुछ सेकंड्स के लिए इसे भी हम भून लेंगे। अब ये जो चटनी का मिक्सचर है ना, वो तैयार हो चुका है। अब इसे एक ग्राइंडर में डाल दें। आप चाहें तो इसके साथ आप थोड़ा सा इमली भी डाल सकते हैं। मैंने इमली का इस्तेमाल नहीं किया है। देखिए, इसको हमने गरम नहीं पीसना है, थोड़ा इसको ठंडा हो जाने दें। अब इसमें आधा कप पानी डाल दें, थोड़ा सा नमक डाल दें, एक से डेढ़ छोटा चम्मच, और इसका एकदम फाइन पेस्ट तैयार कर लें।
बस ये हमारा मूंगफली का चटनी बनकर तैयार हो चुका है। अगर आपको खट्टापन चाहिए तो आप इसमें इमली का इस्तेमाल कर सकते हैं, या इमली नहीं है तो आप थोड़ा सा नींबू का रस इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए अब इस चटनी के लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए उसी तड़के पैन में थोड़ा सा तेल डालें। जब तेल हल्का गर्म हो जाए तो एक छोटा चम्मच या आधा छोटा चम्मच उड़द का दाल डाल दें और कुछ सेकंड्स के लिए इसे हम छोड़ देंगे। अब इसमें थोड़ा सा राई डाल दें। जब राई अच्छे से चटक जाए ना, तब इसमें हम करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ता आप ताज़ा या घर में सूखा हुआ भी रखते हैं, कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बस ये हमारा तड़का बनकर तैयार हो चुका है। इसे हम मूंगफली की चटनी के ऊपर डाल देंगे। इस चटनी को बना करना आप दो तीन दिन आराम से फ्रिज में रखकर स्टोर कर सकते हैं और जब मर्जी आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। इधर इस मिक्सचर को यानी डोसे के बैटर को रखे हुए 20 मिनट हो चुके हैं। देखिए थोड़ा सा ये गाढ़ा हो गया है तो इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दें, क्योंकि ये जो dosa है ना बिल्कुल फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का इसका बैटर होना चाहिए, एकदम पानी जैसा बैटर होना चाहिए, तभी ये जो dosa है ना एकदम क्रिस्पी और करारा बनेगा। और इसकी ख़ास बात यह है कि इसमें कोई भी आपको सोडा या इनो डालने की ज़रूरत नहीं है। बस जब भी आपको dosa बनाना हो ना, तवा एकदम अच्छी तरीके से गरम कर लें और ये मिक्सचर जो है ना अच्छी तरीके से उसको मिक्स कर लें, क्योंकि जो सूजी और राइस फ्लोर होता है ना वो नीचे तले में जम जाता है, इसलिए मिक्स करने के बाद ही इसको गरम तवे पर आप फैलाएं इस तरीके से, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। मैंने इसी तरीके से कई सारे डोसे बनाकर रख लिए हैं और आप यकीन मानिए इतना ज़्यादा ये लाजवाब लगता है ना कि मैं क्या बताऊं। इसे तो आप बनाइएगा ज़रूर वीडियो देखने के बाद। इधर ये जो dosa हमने डाला था ना बहुत ही अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो चुका है। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया था ताकि ये और ज़्यादा करारा हो जाए। और ज़्यादा टेस्टी बनाना है तो आप इसके ऊपर बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए आपको वीडियो में देखकर भी लग रहा होगा कि कितना लाजवाब ये है और सच में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। फटाफट से आपको dosa खाना हो तो ये रेसिपी एकदम परफेक्ट है। तो बस इसी तरीके से सारा जो dosa है ना बनाकर तैयार कर लेंगे। जल्दी में भी हैं तो भी आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। देखिए हल्का सा ठंडा होने के बाद ना ये ज़रा सा सॉफ्ट ज़रूर हो जाएगा, लेकिन हमें क्या है वीडियो में दिखाना होता है तो थोड़ी सेटिंग करनी होती है तो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है। लेकिन अगर आप इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं तो ये एकदम क्रिस्पी और करारे लगते हैं। तो कैसी लगी आज की रेसिपी? उम्मीद करती हूँ बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, share और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं। comment करके भी बताइएगा ज़रूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.